मध्य प्रदेश की लाडली बहना के लिए बड़ी खुशखबरी है दोस्तों। मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान ने यह साफ कर दिया है कि जिनके पास ट्रैक्टर है वह भी अब आवेदन कर पाएंगे। पूरी जानकारी रहेगी, क्या जानकारी आपको अपडेट करना है, किस प्रकार से आप आवेदन कर पाएंगे, सारी जानकारी स्टेप बाय स्टेप समझते हैं। लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर आप चैनल में नए मेहमान हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि आने वाली नोटिफिकेशन से आप हमेशा अपडेट होते रहें। तो दोस्तों शुरुआत करते हैं, क्या कुछ रहेगा सारी जानकारी स्टेप बाय स्टेप समझते हैं। जिनके पास ट्रैक्टर है वो भी 25 जुलाई से फॉर्म भर सकेंगी, ठीक है। इसके बाद में लाडली बहना के लिए इम्पोर्टेंट नोटिस आया है। भोपाल संभाग के पत्राचार के अनुसार ladli bahana yojana का लाभ लेने के लिए 1 जनवरी 2023 की स्थिति में 21 साल पूरी कर चुकी महिला भी अब फॉर्म भर सकेगी। अब इसके बाद में ट्रैक्टर होने पर भी फॉर्म से वंचित होने वाली महिला भी 25 जुलाई से फॉर्म भर सकेगी। इसमें आने वाली नई महिला भी अपना रजिस्ट्रेशन 20 अगस्त तक करा सकेगी। कलेक्टर आशीष सिंह ने बताया कि लाडली बहना के नए आवेदन की तैयारी राज्य शासन के दिशा निर्देशों के अनुसार की जा रही है एवं नए फॉर्म 25 जुलाई 2023 से 20 अगस्त 2023 तक योजना के अंतर्गत पोर्टल पर प्रदर्शित हो जाएंगे। ये वेबसाइट रहेगी, इसी वेबसाइट के द्वारा आपका फॉर्म ऑनलाइन भरे जा सकेंगे। ग्राम और गांव और पंचायत के सचिव एवं नगरीय क्षेत्र के वार्ड और कार्यालय के अनुसार के माध्यम से ऑनलाइन फॉर्म भरे जाएंगे। और इसकी अगली प्रोसेस रहेगी 1 जनवरी 2023 से समग्र पर आधार के साथ केवाईसी अपडेट करा चुकी महिलाओं को आवेदन कर सकेगी। 1 जनवरी 2023 को 23 से 60 वर्ष आयु की ऐसी महिला जो परिवार में ट्रैक्टर होने के कारण से आवेदन नहीं कर पाई थी, वे अब आवेदन करा सकेगी। उनके ट्रैक्टर का पंजीयन क्रमांक भी लिया जाएगा। तो दोस्तों इसी प्रकार से आपके सामने पूरी अपडेट रहेगी। आपका जो आवेदन क्रमांक है ट्रैक्टर का, महिलाओं का, बहनों का, वो आपको देना होगा। और इसी प्रकार से आपको अपडेट लेना है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर ले। धन्यवाद आप सभी का वीडियो देखने के लिए। आपका दिन शुभ रहे। जय हिंद, जय भारत।